दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपके और मेरे चैनल Tech with Krish में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यूट्यूब टीम को कॉंटेक्ट हम कैसे कर सकते हैं तो दोस्तो वीडियो होने वाली है नॉलेच से भरपूर एंड तक बने रहेगा तो चलिए करते हैं वीडियो का शुबारंब दोस्तो अगर आपका यूट्यूब पर चैनल है तो कभी ना कभी जाने अंजाने में आप से यूट्यूब पर गलती हो सकती है अब दोस्तो यूट्यूब पर कुछ गलतिया ऐसी होती है जो हम जान बूच के करते हैं जैसे दूसरे का content अपनी वीडियो में use करना और दोस्तो YouTube पर कुछ ऐसी गलतिया भी होती है जो हम जान बुचके नहीं करते और हमसे गलती से हो जाती है मतलब कोई ऐसी वीडियो अपलोड करना जो community guidelines के खिलाफ हो और दोस्तो YouTube पर कुछ ऐसी problems भी होती है जो YouTube की तरफ से हमारे चैनल पर आ जाती है मतलब गलती से YouTube के system की वज़े से हमारे चैनल को face करनी पड़ सकती है जो दोस्तो YouTube पर कई ऐसे cases देखे गए है जिसमें चैनल की गलती हुए बिना उन channels को terminate या suspend कर दिया गया है अब दोस्तो वो बात अलग है कि उन channels ने जब YouTube team को contact किया तो उन में से कई channels वापस कर दिये गए तो दोस्तो सवाल यहाँ पर आखिर यह है कि YouTube team को हम contact कैसे कर सकते हैं अब दोस्तो इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि YouTube team को हम contact कैसे कर सकते हैं इससे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दू कि YouTube टीम को कॉंटाइट करने के लिए YouTube ने यहाँ चैनल्स को दो टुकडों में बाटा है, एक चैनल्स वो जो की मॉनिटाइजड है और एक चैनल्स वो जो की मॉनिटाइज नहीं है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो चैनल्स मॉनिटाइज नहीं है, वो YouTube को कैसे कॉंटाइट कर सकते हैं, अब दोस्तो अगर आपका चैनल्स मॉनिटाइज नहीं है और आप YouTube को कॉंटाइट करना चाहते हैं किसी भी प्रॉब्लम की वज़ा से, तो सबसे पहला काम आपको ये करना है, आपको सबसे पहले Twitter प कोई प्रॉब्लम आती है, तो आप Twitter पे YouTube इंडिया को टैक करके अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं, जै दोस्तो ट्विटर पे YouTube टीम का आपको रिप्लाइ आ जाएगा, और विदिन 1-2 विक्स आपको YouTube टीम से रिप्लाइ मिल जाएगा, अब दोस्तो अगर आप चाहते हैं क Twitter पे आपको जल्दी रिप्लाइ आए, तो आप क्या कीजिए, अपने tweet को अपने दोस्तों से और अपने जितने जादा हो सके viewer से retweet करने के लिए कह दीजिए, अब दोस्तो जितने जादा आपके tweet को retweet मिलेंगे, उतनी ही जल्दी आपका tweet YouTube इंडिया तक महुचेगा, तो इ दोस्तों दूसरा तरीका जिससे आप YouTube को contact कर सकते हैं, अगर आपका channel monetize नहीं है, तो वो है YouTube app की मदद से, जै दोस्तों अगर आप YouTube आप खोलेंगे और वहाँ पे आप YouTube channel खोलेंगे अपना और अपनी profile पे click करेंगे, तो वहाँ पे आपको help and feedback का option मिलेगा, अब दोस्तों इस option पे click करके आपको अपनी सभी problem YouTube team को बता देनी है, और दोस्तों जैसे ही आप अपनी problem YouTube team को बता देंगे, तो within 7 to 14 days आपकी problem का solution आपको मिल जाएगा, तो अगर आपका YouTube channel monetized नहीं है, तो आप इन दो तरीकों का इस्तमाल करके YouTube team को contact कर सकते हैं, अब दोस्तों अगर हम बात करें उन लोगों का जिनका channel monetized है, मतलब जो अपने channel से earning कर रहे हैं, तो यहाँ दोस्तों YouTube हमें काफी ज़्यादा सहूलियत देता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो लोगों का channel monetized है, उन्हें YouTube एक ऐसा option देता है, जिससे वो YouTube team को जल्दी से जल्दी contact कर सकते हैं, अ अब दोस्तों अगर आपका channel monetized है, तो आपको करना क्या है, आपको अपनी YouTube studio app को खोल लेना है, वहाँ पे दोस्तों जब आप अपनी profile पे click करेंगे, आपको वहाँ पे help का option show होगा, उस help के option पे click करके आपको अपनी problem YouTube team को बता देनी है, अब दोस्तों जैसे आप अपनी problem पताएंगे और submit पे click करेंगे, वहाँ भी दोस्तों आपको दो option दिये जाएंगे, जिसमें से पहला होगा YouTube chat और दूसरा होगा YouTube email, जै दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, इन दोनों में से कोई भी option चूज़ करके, जिसमें से पहला है YouTube chat और email support का इस्तमाल करके YouTube team को contact कर सकते है अब दोस्तों मैं आपको बता दू कि सबसे fastest तरीका जिससे आप YouTube team को contact कर सकते हैं, वो है YouTube chat की मदद से, इसमें दोस्तों आपको कुछी मिंटों में YouTube team से connect कर दिया जाएगा और आप अपनी problem का live solution पा सकते हैं, और अगर live chat पे problem आ रही हो, तो आप email support की मदद से अपनी problem YouTube team पहुचा सकते हैं, तो अगर आपका channel monetized है, तो आप इन दो तरीकों से YouTube team को contact कर सकते हैं, तो दोस्तों इन शॉट कहने का मतलब बस यही है, कि अगर आप YouTube पे वीडियोज बनाते हैं, और YouTube पर अगर आपको कोई भी problem face करने पड़ती है, तो आप इन सभी तरीकों का इस्तमा करना मन भूलेगा, तो अब लूँगा आप से इजाज़त मिलूँगा, कल फिर एक नई वीडियो, एक नई अपडेट के साथ, तो चलता हूँ, जय हिंद और वन्दे मात्रम।